हाइ, पिछली वीडियो में हमने बात करी थी कि independent artists पैसा कैसे कमाते हैं अब बात करते हैं कि sign participants पैसा कैसे कमाते हैं लेबल के साथ क्या contract sign करते हैं अबने सुना होगा या देखा होगा लेबल का नाम लेबल जैसे T series Sony Music G Music ये अगे कंपनियां होती हैं जो इंडियन म्यूजिक इंडिस्टी में उन आर्टिस्टों को डूंगती है जो मार्केट में पॉपलर हो रहे हों चाये उनके गाने से या उनकी आवाद से जो अपनी सिंगिंग के दम पर मार्केट में छा रहे हों ये कंपनिया उन आर्टिस्टों को साइन करती हैं सिंगर और इन कंपनियों के बीच एक कॉंट्रेक्ट होता है एक एक्रिमेंट होता है जिनको सिंगर साइन करते हैं ये कॉंट्रेक्ट चार या पांस साल का हो सकता है इसी के अनुसार उनको अमाउंट दिया जाता है सोंग प्रेड्यूस करने में सारा पैसा इन कंपनियों का ह पर इनका बजट भी बहुत जादा होता है जो अकेला एक आम सिंगर अपने गाने में नहीं लगा सकता जैसे बाश्या को साइन किया है सोनी मीजिक ने और गुरू रंगाओ को साइन किया है टी सिरीज में इसके अलावा ये सिंगर लाइन सो से मर्चंडाइजिंग से कमाते हैं और ये कंपनियां ओनलाइन डिस्टिब्यूशन, स्ट्रीमिंग, यूटूब, रैडियो, टीवी, रॉयल्टीज और अधर सोर्च से पैसा कमाती हैं अगले वीडियो में बात करेंगे कि क्या सिंगर का और सोंग से भी पैसा कमा सकता है तो मिलते हैं अगले वीड वीडियो में बहुत मेनत और समय लगता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें